Hello civil engineers and my dear students, उम्मीद करता हूँ कि आप लोग सब बहुत बढ़िया होंगे और इस इंडस्ट्री के अंदर कुछ अच्छा और अपनी लाइफ में कुछ अच्छा कर रहे होंगे। दोस्तों, मैं अहमद हुसैन आपको हमारे REINFORCE के डिजिटल प्लेटफॉर्म पे तहे दिल से स्वागत करता हूँ। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मैं ये जानना चाहूँगा कि जब भी हमें घर बनाना होता है तो हमें उसके लिए सबसे ज़्यादा किस चीज़ की ज़रूरत होती है, जो सबसे ज़्यादा ही हमें उसकी ज़रूरत पड़ेगी और उस पर ही सारी चीज़ें डिपेंड करती हैं, वो होता है सीमेंट। जी, आज हम बात करने वाले हैं सीमेंट की, क्योंकि जब भी हम घर बनवाते हैं तो हम सीमेंट की क्वालिटी पे हम कभी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करते, क्योंकि एक सीमेंट ही एक ऐसी चीज़ होती है जो हमारी एक बहुत ही अच्छी एक स्ट्रेंथ हमें हमारे घर में दिलवा सकती है। और जब भी आप कहीं सीमेंट लेने जाते होगे, कहीं आप लोकल दुकान पे लेने जाते होगे, तो वहाँ बेसिकली आपको वहाँ पर दो तरीके की सीमेंट होती हैं। जी हाँ, आज हम उसी के बारे में बात करने वाले हैं कि जो हमारी सीमेंट होती है, यानी दो तरीके की जो सीमेंट होती है वो हमारी कौन-कौन सी होती है। तो इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको एक और इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगा कि दोस्तों, अगर आपने हमारा REINFORCE का जो ऐप है अगर इंस्टॉल नहीं करा है तो प्लीज़ अभी जाए गूगल प्ले स्टोर पे और उसको इंस्टॉल करें। उसमें आपको काफ़ी ज़्यादा फ्री कंटेंट को बहुत ही अच्छा शानदार सा कंटेंट मिल रहा होगा और उसी के साथ साथ आपको कुछ प्रीमियम कंटेंट भी यहाँ पर हम देने वाले हैं, जिसमें कि आपके करियर के अंदर आप में लाइफ में काफ़ी ज़्यादा उछाल आने वाला है। ठीक है दोस्तों, तो प्लीज़ जाएं और हमारे इस REINFORCE ऐप को इंस्टॉल करें और अगर आपको हमारा जो REINFORCE का ऐप है हमारे डिस्क्रिप्शन में भी आपको उसका लिंक मिल जाएगा। तो चलते हैं दोस्तों हमारे इस वीडियो में और हमारे इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले अगर हम बात करें तो जो हमारा OPC होता है उसको हम कहते हैं ऑर्डिनरी पोर्टलैंड सीमेंट, ठीक है, और जो हमारे PPC होता है उसको हम कहते हैं पोर्टलैंड पोज़ोलाना सीमेंट। ठीक है दोस्तों, अगर आप अब इसमें आप कंपेयर कैसे कैसे कर सकते हैं कि भाई ग्रे तो दोनों होती हैं, अब इसके अंदर भैया पोर्टलैंड कौन सी है और ऑर्डिनरी कौन सी है, तो बड़ा ही आसान तरीका, अगर आप उसको बाहर से देखेंगे तो उसका जो बैग होता है, अगर हम यहाँ पर पोर्टलैंड यानी कि OPC की बात करें, ऑर्डिनरी पोर्टलैंड सीमेंट की बात करें, तो उसका जो आईएसआई मार्क होता है, जी उसका जो आईएसआई मार्क होगा वो यहाँ पर हमारा ब्लैक कलर का होगा। वहीं अगर आपको PPC देखना है तो उसका जो मार्क होगा वहां पर हमें यहाँ पर रेड कलर का मार्क होता है, जिससे आप आसानी से पहचान सकते हो कि ये मेरी OPC है और ये मेरी PPC है। आगे बात करते हैं उसके मटेरियल के बारे में कि उसके अंदर कौन-कौन सा मटेरियल लगता है। दोस्तों अगर हम उसकी मटेरियल की बात करें तो उस मटेरियल के अंदर सबसे पहले अगर हम OPC की बात करें तो OPC के अंदर सबसे पहले हमारा जो लगता है वो हमारा कैल्शियस मटेरियल लगता है, जिसको हम लाइम भी कह सकते हैं, जो कि हमारा सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट उसके अंदर होता है। और उसी के साथ साथ एर्गिलिशियस मटेरियल भी होता है, ठीक है, यानी कि उसके अंदर हमारा सिलिका मौजूद मौजूद होता है। उसके बाद हमारा एल्यूमिना जो होता है वो हमारा थ्री टू एट परसेंट होता है। आयरन ऑक्साइड की बात करें तो यहाँ पर मेरा 0.5 से लेकर 6% तक का होता है। और इसके अंदर और हमारा जिप्सम होगा, मैग्नीशिया होगा, सल्फर ट्राइऑक्साइड होगा, पोटेश होगा और यहाँ पर हमारा सोडा भी हो सकता है, जो कि सोडा हमारा से लेकर 1.3 के बीच में होता है। अब क्या है, इन OPC के जो मटेरियल इनको हम अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे और इसको हम एक फिक्स प्रोपोर्शन में करके और जो हमारी हीट करेंगे एक किल में। दोस्तों किल का मतलब होता है भट्टी, भट्टी के अंदर हम इसको अच्छी तरीके से गर्म करेंगे जिससे कि वो क्लिंकर बना सके। दोस्तों क्लिंकर का मतलब क्या होता है, क्लिंकर का मतलब जो हमारे छोटे छोटे टुकड़े होते हैं पत्थर के, उनको हम क्लिंकर कहते हैं, जो कि थ्री एम एम से लेकर ट्वेंटी फाइव एम एम के यहाँ पर बीच में होते हैं। दोस्तों अब बात करते हैं हम PPC के बारे में। अब PPC के अंदर क्या होता है, जो OPC की जो हमारे सीमेंट क्लिंकर है वो हमारे 75 टू 77% होते हैं। इसके अंदर जिप्सम भी होता है, ठीक है, जिप्सम जो होता है हमारा 3 से 5% होता है। और इसको हम पोज़ोलाना PPC क्यों बोलते हैं, क्योंकि इसके अंदर हमारे पोज़ोलानिक मटेरियल होते हैं जो कि हमारे 10 से 25% के बीच में होते हैं। पोज़ोलानिक मटेरियल मतलब दोस्तों जैसे कि हमारा फ्लाई ऐश हो गया, हमारा हस्क ऐश हो गया, हमारा वॉल्केनिक ऐश हो गई, तो ये सारे मटेरियल को हम क्या कहते हैं, इन सारे मटेरियल को हम यहाँ पर पोज़ोलानिक मटेरियल कहते हैं। अब इन सबको हमें क्या करना, इन सारे मटेरियल को हमें मिक्स करना है, उनको ग्राइंड करना है, जिससे कि हमें यहाँ पर PPC मटेरियल हमें यहाँ पर मिल जाएगा। अब बात करते हैं कि दोस्तों इसकी ग्रेड्स की। अगर हम OPC की बात करें तो ये हमें 3 ग्रेड्स के अंदर मिलता है। एक होता है हमारा 33 ग्रेड का, एक, एक होता है हमारा 43 ग्रेड का और एक होता है हमारा 53 ग्रेड का। अब लेकिन जो हमारा PPC है वो हमारा, उसका तो कोई खैर ग्रेड है नहीं, लेकिन उसका बाय एक्सपेरिमेंट के थ्रू ये पता करा गया कि जो हमारा PPC होता है वो हमारा 33 ग्रेड के अंदर वो हमारा लाई करता है, ठीक है। इसके लिए अगर हम IS code की बात करें तो जो हमारा ग्रेड से OPC के लिए वो हमारा 269 हमारा ग्रेड यूज होता है, और वहीं PPC के लिए जो हमारा ग्रेड यूज होता है वो हमारा 1489 पार्ट 1 और पार्ट 2 यहाँ पर हमारा यूज होता है, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करें हमारी स्ट्रेंथ की, तो हमारी जो कंप्रेसिव स्ट्रेंथ होती है वो हमारी 3 दिन के अंदर वो हमारी 35 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर हो जाएगी। अगर हम 7 डे की बात करें तो यहाँ पर हमारे 43.4 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर हो जाएगी, और अगर मैं 28 डेज की बात करूँ तो यहाँ पर हमारी 55 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर हो जाती है। वहीं अगर मैं PPC की बात करूँ तो PPC थ्री, थ्री डेज के अंदर 29 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर हो जाएगी, 7 डेज के अंदर 39 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर हो जाएगी और 28 डेज के अंदर 56.5 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर यहाँ पर हमारी हो जाती है। इस हिसाब से हम क्या कह सकते हैं कि अगर आपका जो कंस्ट्रक्शन है अगर वो आपको जल्दी करवाना है, इनिशियल स्टेजेस के अंदर जल्दी करवाना है, तो आप यहाँ पर OPC यूज कर सकते हो। वहीं अगर आपको, आपको यहाँ पर कोई फाइनल सेटिंग टाइम इतना आपको जल्दी नहीं करवाना है आपका कंस्ट्रक्शन, तो आप यहाँ पर ईजिली PPC को भी आप यहाँ पर यूज कर सकते हो, क्योंकि यहाँ पर जो उसका 20 डेज का स्ट्रेंथ होता है वो उसके OPC से ज़्यादा अच्छा होता है। अब हम यहाँ पर सेटिंग टाइम की बात करें दोस्तों, नेक्स्ट पॉइंट आता है हमारा सेटिंग पॉइंट का। तो अब अगर हम OPC की बात करें तो यहाँ पर उसका इनिशियल जो सेटिंग टाइम होता है वो हमारा 30 मिनट्स का होता है, और इसका जो फाइनल सेटिंग टाइम होता है वो हमारा 12 डेज का होता है, ठीक है। वहीं अगर हम सेटिंग टाइम की बात करें PPC की, तो जो उसका इनिशियल सेटिंग टाइम होता है वो हमारा 30 मिनट्स होता है और फाइनल सेटिंग टाइम जो हमारा होता है वो 25 डेज होता है, ठीक है। तो इससे आपको ये चीज़ पता पड़ गई कि हमारा OPC हम जल्दी के जल्दी में काम के लिए यूज़ कर सकते हैं, और PPC यानी कि जो अगर हमारा इतना आपको नहीं है कि आपका जो कंस्ट्रक्शन है हम जितनी जल्दी कर सके तो आप आराम से उसके, अगर आपको स्ट्रेंथ अच्छी चाहिए तो आप यहाँ पर ppc को आप इजीली यूज कर सकते हो। अब बात करते हैं हम क्यूरिंग की। तो अगर हम opc की क्यूरिंग की बात करें तो यहाँ पर जो क्यूरिंग टाइम है यहाँ पर हमारा मिनिमम सेवन हो, मिनिमम यहाँ पर हमें जो क्यूरिंग करना होगा वो हमें सेवन डेज की यहाँ पर हमें क्यूरिंग करना होगा। और वहीं अगर हम ppc की बात करें तो यहाँ पर हमें टेन टू फोर्टीन डेज यहाँ पर हमें करना होगा। अब बात करते हैं उसकी वर्केबिलिटी की कि दोस्तों उसकी जो वर्केबिलिटी है वो वो कैसी होती है। वर्केबिलिटी का मतलब होता है कि कंक्रीट कितनी आसानी से सरफेस पे प्लेस होता है, तो उसका मतलब क्या होता है वर्केबिलिटी। तो अगर हम OPC की बात करें तो जो उसकी वर्केबिलिटी है वो as comparison to the PPC वो थोड़ी लोअर होती है, और वहीं जो हमारी वर्केबिलिटी अगर हम ppc की बात करें तो वो हमारी ज़्यादा अच्छी होती है। अब हम बात करते हैं उसकी हीट ऑफ हाइड्रेशन की। दोस्तों हीट ऑफ हाइड्रेशन मतलब होता है कि कितनी जल्दी वो सेट होता है, ठीक है। तो अगर हम हीट ऑफ हाइड्रेशन की बात करें तो जो हमारा OPC होता है वो हमारा जल्दी सेट होता है क्योंकि उसका जो इनिशियल टाइमिंग है वो जल्दी है। और वहीं अगर हम ppc की बात करें तो यहाँ पर उसका जो सेटिंग टाइम है यानी कि यहाँ पर जो उसकी हीट ऑफ हाइड्रेशन है उसका वो लोअर है। अब हम बात करते हैं ड्यूरेबिलिटी की, ठीक है। ड्यूरेबिलिटी की बात करें तो जो ड्यूरेबिलिटी है वो हमारी ppc से कम है, और अगर हम ड्यूरेबिलिटी की बात करें OPC की तो वो हमारी काफी ज्यादा हमारी ड्यूरेबल है, ठीक है। अब अगर हम केमिकल अटैक की बात करें तो अगर जो हमारा केमिकल अटैक जो रेसिस्ट कर सकता है वो हमारा ppc करेगा as comparison to the OPC, क्योंकि यहाँ पर जो OPC है वो हमारे सल्फेट हो या एल्कलीज हो या क्लोराइड के हो, कोई भी जो अदर केमिकल अटैक होते हैं तो वो उतना रेजिस्ट नहीं करवा पाता है जितना कि हमारा ppc करवा पाता है, ठीक है। अब लास्ट हम बात करते हैं कि आप इसको कहाँ का यूज कर सकते हैं। तो हम अगर OPC की बात करें तो आप इसको कमर्शियल के अंदर, इंडस्ट्रियल बिल्डिंग के अंदर, रोड्स के अंदर, ब्रिजेस के अंदर, हाई राइज बिल्डिंग हो गई, हायर ग्रेड के कंक्रीट हो गए, तो आप इन सब जगह पर आप OPC को आराम से आप यूज कर सकते हो। वहीं अगर हम ppc की बात करें तो जो ppc है वहां पर आप डैम में यूज कर सकते हो, कमर्शियल के अंदर, रेसिडेंशियल वर्क के अंदर, रनवे के अंदर, and it is also use for good for plastering work के अंदर काफी अच्छा है, ब्रिक मैसनरी के अंदर काफी अच्छा है, वाटर प्रूफिंग के लिए, और ये काफी अच्छा है हमारे टाइलिंग वर्क के लिए। तो दोस्तों आपको काफ़ी ज़्यादा कुछ पता पड़ गया होगा और आप यहाँ पर खुद भी आप पता कर सकते हो कि इनमें आपको कौन सा सीमेंट ज़्यादा बेटर है। आप अगर आप घर बनवा रहे हो तो आपको कौन सा यहाँ पर सीमेंट ज़्यादा अच्छा चाहिए। अगर हम यहाँ पर बात करें कि कॉस्टिंग की भी, तो यहाँ पर ऐसा ज़रूरी नहीं है कि जो हमारा ppc में इतने ज़्यादा जो उसके स्पेसिफिकेशन है तो वो यहाँ पर ज़्यादा होगा, बट अगर हम यहाँ OPC की बात करें तो उसका rate as comparison to the PPC से काफ़ी ज़्यादा होता है। यहाँ पर ppc का रेट कम होगा और OPC का रेट यहाँ पर ज़्यादा होता है।
ठीक है, तो आपको आसानी से यहाँ पर पता पड़ गया होगा कि यहाँ पर हमें कौन सी सीमेंट यूज़ करना चाहिए और किस काम के लिए, किस वर्क के लिए यहाँ पर हमें कौन सी सीमेंट यूज़ करना चाहिए। तो दोस्तों यही था आज हमारा आज का वीडियो। तो अगर आपको ये वीडियो हमारा अच्छा लगा हो तो प्लीज़ हमारे इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आपको इसी तरह की वीडियो चाहिए तो प्लीज़ हमारे इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। बहुत बहुत शुक्रिया।